दोस्तों मैं शाबाद आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ एलेक्ट्रिक पॉइंट में और दोस्तों आज आपको इस वीडियो में ब्रेड टोस्टर को ठीक करना सिखाने वाला हूँ और यह सिखाऊंगा कि किस तरीके से बर्प करता है और अगर आपके ब्रेड टोस इसे अपने घर पर किस तरीके जरे ठीक करेंगे यह सब चीजे दोस्तों आए मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूं तो चलिए दोस्तों हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले दोस्तों आप इसको ओपन कर लीजिए इलेक्ट्रिसिटी पास करने पर हमारी इलेक्ट्रो मैगनेट ओन हो जाएगी और जब उपर वाला लीवर इससे टकराएगा तो यह आपस में चिपक जाएगे यह हमारा टेम्प्रेचर कंट्रोलर है जो यह निर्दारित करेगा कि कितने टेम्प्रेचर पर बोल्टेज को कट कर दिया जाए तो देखिए दोस्तो सबसे पहले इन दोनों तारों से हमारी 220 वोल्टेज इस मदरबॉर्ट के अंदर जाएगी जो कि इस पॉइंट के अंदर चली जाएगी उसके बाद जब यह लीवर हमारा यहां से नीचे आएगा तब यह इसके कनेक्शन को क्लोस कर देगा और हमारी 220 वोल्टेज आगे सरगेट में फर्दर चली जाएगी दोस्तों यह तार हीटर के पास जो अलूमूनियम की शिट लगी होती है उससे जुड़ा रहता है और यह हमारी हीट को सेंस करता है जब एक प्रीडिफाइड लिवल पर हमारी हीट पहुंच जाती है तब इलेक्ट्रो मैगनेट में मैगनेट बनना बंद हो जाएगी और हमारा स्टेंड ऊपर चला जाएगा और पावर सप्लाइग कट हो जाएगी देखिया फ्रेंड्स हमारी 220 वोल्टेज हमारी ऊपर की दो पिन पर आ रही है लेकिन नीचे नहीं आ रही है नीचे 220 वोल्टेज तब आएगी जो हमारा स्टेंड ऊपर से नीचे रहेगा तब वैं इस कनेक्शन को क्लोस कर देगा मत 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 मरें आएगी तब रहें में लेक्षिप Mormon इस इलेक्ट्रो मेगनेट के अंदर कोई भी मेगनेट नहीं बन रही है जब 220 वोल्टेज के अंदर दी जा रही है जो यह दर्शाता है कि यह हमारा खराब है तो आईए दोस्तों अब हम इसको रिप्लेस करते हैं लिप मेग चाहते हैं तो देखिए फ्रेंड्स जब हमारा लिवर नीचे है तब हमारी मेगनेट में 220 वोल्टेज अ रही है जैसे कि आप अपनी वीडियो में देख सकते हैं और जैसी हमारा लीवर उपर गया वैसे कि हमारी लेक्रो बैगनेट पर 220 वोल्टेज कम हो गए और वहां के बल जीरो वोल्टेज शो करने लग गया तो दोस्तो अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज वीडियो को शेयर करें लाइक करें और दोस्तो अगर आप हमारे चैनल से जोड़े रहना चाहते हैं और इस तरी खम्माल की वीडियो अपने इमेल पर अपने मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें धन्यवाद अस्सलाम वालेकूं